आत्मन निर्भरता की ओर भारत का पहला कदम अर्थ विवस्था में नई जान फूकने की कोशिश देश को संकट से निकालने वाले बड़े फैसले प्रधान मंत्री ने भारत को आने वाले दिनों में ग्लोबल लेवल पर बड़ी आर्थिक ताकत बनाने का रोड मैप भी दिया है भारत के पास दुनिया की बहतरीन प्रतिभाए और इसके इस्तेमाल से हम आने वाले दिनों में सबसे बहतर उत्पाद बनाएंगे और उसकी गुणवत्ता में सुधार करते हुए सप्लाई चेन को भी हाइटिक बनाना होगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सद्ध करने के लिए पैकेज में जमीन, श्रमिकों, लिक्विडिटी और जरूरी कानूनों में बदलाव की भी विवस्था की जाएगी 20 लाग करोड के जिस पैकेज की बाद पी-म ने कही अब उसका ब्यवरा सामने आने लगा है विद्ध मंतरी निर्मला सीता रमन ने इस पैकेज के तहट बड़े ऐलान किये हैं सरकार ने MSME को 3 लाग करोड रुपे के क्रेडिट फ्री लोन देने का ऐलान किया है MSME को एक साल तक लोन की EMI भी नहीं चुकानी होगी 100 करोड टर्नोवर वाली कमपनियां 25 करोड तक का लोन ले सकेंगी जिसे 4 साल में चुकाना होगा सरकार ने बाजार में नकदी का फ्लो बढ़ाने के लिए EPF को मजूदा 24 फीजदी से घटा कर 20 फीजदी कर दिया है मतलब ये कि टेक होम सैलरी अब ज्यादा होगी आम आदमी की जेब में ज्यादा पैसा आएगा जिसे पर्चेजिंग पावर बढ़ेगी जिनकी सैलरी कम है उनके लिए भी सरकार ने बड़े फैसले लियें 15,000 रुपे तक कमाने वालों का EPF अगस्ट 2020 तक सरकार ही देगी वहीं बिजली कमपनियों को 90,000 करोड रुपे के पैकेज का ऐलान किया गया है रियल एस्टेट कमपनियों के लिए भी पैकेज का ऐलान किया गया है इंकम टैक्स रिटर्न भरने की तारीख 30 नॉवंबर तक बढ़ा दी गई है मार्च 2021 तक TDS 25 फीसदी कम काटा जाएगा सरकार ने ऐलान किया है कि 45 दिन में MSME के सभी वकाय चुका दिये जाएंगे रेरा रजिस्टर्ड बिल्डर्स को प्रोजेक्ट पूरा करने के लिए 6 महीने का समय ज्यादा दिया जाएगा हलाकि EPF कम होगा तो टैक्स ज्यादा भरना होगा TDS कम कटेगा तो फाइनल टैक्स ज्यादा पे करना होगा लेकिन ये तो बाद की बात है फिलहाल तो ये घोशनाएं रहत देने वाले घोशनाएं कही जा सकती है बिरो रिपोर्ट, Z-Media दिडिटल वर्ड में नई ग्रांती ख़बरों की दुनिया में धमा का सबसे पहले सबसे सटी बस एक क्लिंक खोल जाएगी पूरी दुनिया